विजे नगर के आज़ाद पार्क में स्थापित चंदर शेखर आज़ाद की प्रतीमा के हाल बेहाल और दुर्दशा देखकर तरुन शक्ति संस्था के संस्थापक धिरज पटेरिया ने एक पत्र कालवारता कर बताया कि जल्दखी नई प्रतीमा का अनागरण कर भवे प्रदान किया जाएगा तरुन शक्ति संस्था के संस्था के संस्थापक धिरज पटेरिया ने विजे नगर आज़ाद पार्क में स्थापित चंदर शेखर आज़ाद के प्रतीमा के हाल बेहाल देखकर उनके बरीदान दिवसे 27 फरवरी पर खंड़त रही बलकी नई भव प्रदान किया जाएगा यहे जानकारी के पत्रकार वारता में धीरजपट एरिया ने देते खुए बटाई जिन्होंने देश के लिए कहीं कुर्बानिया दी और देश के लिए एक मिसाल कायम की थी आज़ प्रिशासन के अंदेखी के चलते बदहाली की करगार पर नज़र लिए है ने देश के नौजवानों के फर्दे जन शहीदों के नाम से हमेशा इस-पंदित होते रहे हैं जो उत्यूमनान का इना करे सब्रक्राइब रुलने चुने चौर्ठ creative लेड़ाइब है, नहीं है, पिजब संक्ल्प का अधिरल को भूत रेना करें, आज़ाना की भूत वाप आई बासितां दियाए हขुती तो ये अधिदी तक नहीं मिला है, उसके लिए स्वैम आवाज उठाए जबलपूर में विजय नगर इसके आजात पर जहां पर 2007 में रांतिवीर चंदर शेकर आजात की प्रतिमा लगाई गी थी आज वो प्रतिमा दो तीन वर्षों से जीन शीन उसका हाट तूटा हुआ है इस सिति में तरौन सक्ति संगटन ने संकल्प लिया है कि हम सब इस बार 27 परवरी को जानतिकारी चंदर सेगर आजाज जी की पुर्ण तितिपर खंड़िक प्रतिमा पर नहीं नई प्रतिमा पर सब्दांजरी करेंगे और इस सेथू हमने पूरे सहर के राश्ट भक्तों को आमंतित किया है एक दीप और एक कुछ भली के वहाँ पर जरूर आए एक समय पर नहाएं अलग अलग आएं जरूर आएं और हमारी एक साथ मांग और है इस मांग को हम कई मैनों सो ड़ा रहें कि इन सहीदों को भारत रत्न मिलना चाहिए और संसत के सेंटरल हॉल्मन के देल चितन लगना चाहिए अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरो करेट्स न्यूज को बैल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 97702299